मैं डॉक्टर बालेश्वर प्रसाद Lok Smart News चैनल से तरोताजा ब्रेकिंग न्यूज के साथ आइए देखिए ब्रेकिंग न्यूज।
KK Pathak के आदेश पर शिक्षा विभाग में छुट्टियां रद्द। बिहार में आज से होनी है शिक्षक बहाली के लिए काउंसिलिंग। बिहार में शिक्षक बहाली की काउंसिलिंग आज से शुरू हो गई है। इसे लेकर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने सभी जिलाधिकारियों को पत्र लिखकर कहा है कि 18 अक्टूबर से अगले आदेश तक शिक्षा विभाग के सभी पदाधिकारियों, कर्मचारियों की छुट्टियां रद्द करने की कृपा करें। KK Pathak ने शिक्षा विभाग के सभी पदाधिकारियों, कर्मियों की छुट्टी रद्द करने का सुनाया फरमान। माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, प्राथमिक की काउंसिलिंग की तिथि आई सामने। बीपीएससी से जारी उच्च माध्यमिक शिक्षक नियुक्ति परिणाम में शामिल अभ्यर्थियों की काउंसिलिंग बुधवार यानी आज से सभी जिलों में प्रारंभ हो जाएगी। इसके लिए शिक्षा विभाग ने काउंसिलिंग सेंटर की सूची जारी कर दी है। 18 अक्टूबर को पहले दिन उच्च माध्यमिक के उन विषयों की काउंसिलिंग होगी जिनका परिणाम मंगलवार को जारी कर दिया गया है। शिक्षा विभाग से जारी पत्र के अनुसार 18 से 24 अक्टूबर तक काउंसिलिंग आयोजित की जाएगी। शिक्षा विभाग के सभी कर्मियों की छुट्टी होंगी रद्द। KK Pathak शिक्षा विभाग के सभी कर्मियों की छुट्टी होंगी रद्द। KK Pathak शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने सभी जिलाधिकारी से कहा है कि 18 अक्टूबर से अगले आदेश तक शिक्षा विभाग के सभी पदाधिकारी कर्मियों की छुट्टी रद्द करने की कृपा करें ताकि आयोग द्वारा अनुशंसित शिक्षकों की काउंसिलिंग सुचारू रूप से हो। 31 अक्टूबर तक शिक्षा कर्मियों को किसी भी प्रकार की विधि व्यवस्था और अन्य प्रकार की ड्यूटी में नहीं लगाया जाए। जिलाधिकारियों से काउंसिलिंग स्थल पर पुलिस बल की तैनाती करने को भी कहा गया है। 18 व 19 को उच्च माध्यमिक तथा 20 व 21 को माध्यमिक के अभ्यर्थियों की काउंसिलिंग आयोजित की जाएगी। 22 को प्राथमिक तथा उच्च माध्यमिक व माध्यमिक के शेष अभ्यर्थियों की काउंसिलिंग होगी। 23 अक्टूबर को प्राथमिक, माध्यमिक व उच्च माध्यमिक के शेष अभ्यर्थियों की व 24 अक्टूबर को प्राथमिक, माध्यमिक तथा उच्च माध्यमिक के शेष सभी अभ्यर्थियों की काउंसिलिंग होगी। शिक्षा विभाग ने अभ्यर्थियों को काउंसिलिंग के दौरान आयोग की वेबसाइट पर अपलोड दस्तावेज व प्रमाण पत्रों की मूल कॉपी अनिवार्य रूप से लाने को कहा है। माध्यमिक और सफल अभ्यर्थी ओरिएंटेशन की तैयारी के साथ आएंगे।